Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ एक ऐसी स्वीट डिश की recipe शेयर करेंगे जो आपको तीन मिठाइयों का स्वाद देगी और इतनी ज़्यादा सॉफ्ट है कि मुंह में जाते ही घुल जाएगी। खाने में तो टेस्टी है ही है और बनाना भी इसे बहुत ही ज़्यादा आसान है। चले बनाना शुरू करते हैं। एक बाउल में वन थर्ड कप दही लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और आधा कप पाउडर शुगर लिया है। चीनी को आप घर में ही पीस लीजिए। और जितना हमने दही लिया था उतना ही हमने कुकिंग ऑयल लिया है। आप ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, बस उसमें स्मेल नहीं होनी चाहिए। हमने यहाँ पर olive oil का यूज़ किया है। तीनों चीज़ों को अच्छे से मैश करते हुए फेंट लेंगे। इसे तकरीबन पाँच से सात मिनट लगातार चलाते हुए आप फेंट लीजिए। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बैटर बन गया है। अब इसी के ऊपर हम एक स्ट्रेनर रखेंगे। एक कप हमने यहाँ पर maida लिया है। एक teaspoon baking powder डालेंगे और आधा टी स्पून इसमें हमने baking soda डाला है। तीनों चीज़ों को छान लेंगे, अच्छे से मिक्स करते हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालेंगे। दूध आप एक साथ ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो हमारे बैटर में लम्स पड़ जाएंगे। और जितना हमने maida लिया था उतना ही इसमें हम दूध डालेंगे। एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए आप इसको मिक्स करिए। थोड़ा-थोड़ा सा दूध डालकर इसको आप मिक्स करते जाइए। जैसे जैसे ये मिक्स होता जाएगा बैटर बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होता जाएगा। ये देखिए, थोड़ा सा दूध इसमें और बच गया है, वो भी हम इसमें डाल देते हैं। और एक बार दो तीन मिनट के लिए अच्छे से मिला लेते हैं।
ये देखिए, बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी होनी चाहिए। बिल्कुल परफेक्ट बैटर हमारा बनके तैयार हुआ है। अब एक पैन लेंगे। पैन में कुछ बूंद ऑयल की डालेंगे और इसे एक ब्रश से ग्रीस कर लेंगे। अच्छे से पैन पर आप ऑयल लगा लीजिए। फिर इस पर एक Butter paper लगाएंगे। Butter paper पर भी थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे ग्रीस कर लेंगे। यदि आपके पास Butter paper नहीं है तो आप डायरेक्ट पैन पर भी इसे बना सकते हैं। बस Butter paper से स्वीट को निकालना आसान हो जाएगा। बैटर को पैन में डाल देंगे। हल्का सा टैप करेंगे जिससे इसकी एयर सारी निकल जाए। इधर हमने लोहे का तवा जो घर में यूज होता है पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर दिया था। अब गैस की फ्लेम लो कर देंगे और इसको ढककर 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। इधर हमने एक लीटर दूध लिया है। दूध में उबाल आ चुका है। दूध आप कोई भी ले सकते हैं, गाय, भैंस या पैकेट, किसी का दूध भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ थोड़े से दूध में हमने केसर डाली थी, इससे हमारे दूध में अच्छा कलर आ जाएगा। चार पांच इलायची को क्रश करके डाल दिया है, इससे इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। यदि आपके पास केसर नहीं हो तो आप यहाँ पर फूड कलर यूज़ कर सकते हैं। तीन चार चम्मच चीनी डाली है। चीनी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यदि आपके पास फूड कलर भी ना हो तो आप थोड़ी सी हल्दी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। इधर 20 मिनट हो गए हैं। एक टूथपिक से इसे चेक करते हैं। देखिए टूथपिक बिल्कुल साफ निकली है और केक बनकर तैयार हो गया। इसे अब ठंडा हो जाने देते हैं। इधर हमारी दूध को पकते हुए भी 20 मिनट हो गए हैं। दूध पहले से काफ़ी कम हो गया है। इसे हमने तकरीबन 40% तक पका लिया है। अब इसमें हम कटे हुए बादाम और pista डाल देंगे।
और ये हमारी एक गाढ़ी Rabdi बनकर तैयार हो गई। इससे ज़्यादा इसे हम अब नहीं पकाएंगे। Cake भी हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है। ये देखिए कितना सॉफ्ट और फ्लफी Cake बनकर तैयार हुआ है। साइड से बढ़िया गोल्डन कलर भी आया है। एक प्लेट को लगा के पैन को पलट देंगे। ये देखिए हमने Butter paper का यूज़ किया था, इससे हमारा Cake बहुत आसानी से निकल गया है। धीरे से Butter paper को निकाल देंगे। देखने से ही पता चल रहा है कि Cake बहुत ही अच्छा बेक हुआ है। बहुत बढ़िया गोल्डन कलर Cake पर आया हुआ है। वापस से फिर से इसे हम पैन में ही पलट लेंगे। ये देखिए, अब आप समझ चुके होंगे कि हमने ये एक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट Cake बनाया है। फोक से Cake को हम इस तरह से होल कर लेंगे। पूरे Cake में इसी तरह से आप फोक से होल कर लीजिए। इससे क्या होगा, जब हम अपनी Rabdi को डालेंगे तो Cake सारी Rabdi को एब्जॉर्ब कर लेगा और ये और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। जो Rabdi बनाई थी उसे अब हम इस पर डाल देंगे। पूरी Rabdi आप इस Cake पर इसी तरह से फैला लीजिए और थोड़ी सी Rabdi हम बचा लेंगे, उसे हम सर्व करते समय डालेंगे। एक घंटे के लिए इसे इसी तरह से आप फ्रिज में रख दीजिए। आपको एक ही Cake में rasmalai, Rabdi और Cake तीनों का फ्लेवर मिलेगा। ऊपर से थोड़ा सा pista और badam हम और डाल देते हैं। देखिए बन गया ना मेरा बढ़िया सा 20 मिनट में ही Cake बनकर तैयार हो गया। आपको ये recipe Kaisi lagi comment करके ज़रूर बताइएगा। अब इसके चाकू से हम पीस कर लेंगे। काटने से आपको पता चल रहा होगा कि Cake बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है और जो भी Rabdi हमने इसमें डाली थी सारी Cake ने सोख ली है।
इसी तरह से पूरे केक के हम पीस कर लेंगे। पीस आप छोटे बड़े अपनी पसंद के अनुसार कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम आपको एक पीस निकाल कर दिखाते हैं। बहुत ही आसानी से पीस निकल जाएगा। ये देखिए, जो बची हुई Rabdi थी आप उसे पीस के ऊपर डाल लीजिए और एक ही केक में दो तरह की मिठाइयों का स्वाद लीजिए। recipe अच्छी लगे तो उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.